मैं कैसी लेगी आपको आधी पूरुष देखे आ रही है मुझे आधी पूरुष मूवी बहुत अच्छी लगी और मैं दर्शकों से अपील भी करना चाहूंगी देखे रामायन को कहा जा रहा है कि पहले वाली रामायन अलगती है कहानी चेंज कर दीगई है तो कैसे इसमें थोड़े से फणी ड्यालॉग्ड ओए इसकी रही तो चीजों बना चेंज्जिस करते हैं तो रावड भी बदलता है तो राम का रूप भी बदलता है लेकिन ऑवराल संदेश तो अच्छा ही था इना पॉजिटिव बदल गया सैफ अली खान का रोल जो था उसमें पॉजिटिव बदलता है तो बदलता है और दर्शकों को देखने चाहिए प्रभास प्रभास बहुत सीरियस लग रहे हैं राम के रूप में सीता का रोल बहुत अच्छा है कृति सैनन का और हनुमान का भी रोल अच्छा है तो बाकी चीज तो ठीक है जहां पर जड़ी काते हैं वहां किसी लड़ीकी ने काई है लेकिन कोई बात नी ओवर ओल अच्छी मूज उसमें कोई इशू नहीं है कि मतलब अगर कहानी थोड़ी चेंज कर दी को इतना बड़ा बेग इशू नहीं बनाना चाहिए लोगों क्या बदलते समाज की बदलती मूवी और जहां इस फिल्म को हिंदू-Muslim नहीं करना चाहिए सैफ अली खान एक एक्टर है ना कि हिंदू-Muslim तो वो बेकार की बात है लोगों को बदलता देश और अपनी सोच बदलने शहीं है मैं यहीं काऊंगी थैंक्यों कि बात करें साथ किसे दिंगे पांच में से पांच में से मैं को एक आधुनी को में देखना का भी जबरस लगा फुल एंटेंटेंबेंट लोग कहने है कि यार स्टोरी बदल दी गई पहले के नमाइंड अलग थी अपके नमाइंड अलगे तो इसको मत देखो ऐसे कह रहे हैं स्टोरी नहीं बदलिया तो और रावन अपने जो रत पर आता था उसकी जगा उसको दूसरे रत में पर परिर्वतित किया है थोड़ा वह चेंज करके इसको दिखाये गया है और जो कॉंट्रोवर्शी थी एक सहिफ अलीख ती उनके जो जिस रूप में थे रावन के रूप में थे तो क्या वह वो कॉंट्रोवर्सी दुबारा अच्छा रिस्पोंस दिया उन्होंने अच्छी टककर दिया परवास की मुकाबले और अच्छा मुकाबले नजरारस परवास का और सेफ लिखाना की इतने स्टार पांच में वरिस्टार